Hello friends, welcome to primerrily teaching. आज का टॉपिक है pronouns. आज हम सीखेंगे कि हम बच्चों को pronouns कैसे बहुत ही आसानी से समझा सकते हैं। Pronouns को हिंदी में सर्वनाम भी कहते हैं। Pronouns को इंट्रोड्यूस करने से पहले I would suggest कि आप बच्चों को पहले नाउन अच्छे से सिखा दीजिए, क्योंकि जब नाउन उनको क्लियर होगा तो ही वो pronoun सही से समझ पाएंगे। If you want, मैंने एक वीडियो बनाया है नाउन्स पे, आप चाहें तो उसे जाके चेक करके उसे देख सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। Now let us start. Pronouns are a part of speech. Part of speech में there are 8 parts, noun, pronoun, verb, adverb, adjective, preposition, conjunction and interjection. इसमें पहले हम नाउन इंट्रोड्यूस कराते हैं बच्चों को, उसके बाद we start with pronouns. These are the words that are used in the place of noun. तो ये जो वर्ड्स हैं, जो pronouns हैं, ये नाउन की जगह यूज होते हैं। प्रो का मतलब होता है फॉर, नाउन का मतलब होता है संज्ञा। तो संज्ञा के स्थान पर यूज करे जाने वाले वर्ड्स जो होते हैं उनको हम pronoun कहते हैं। For example he, she, I, you, we आदि। अब जो नाउन है that is the name of a person, place, animal और थिंग, ठीक है। और जो pronouns हैं हम उनको नाउन की जगह क्यों यूज करते हैं? हम लोग नाउन को ही सिर्फ क्यों नहीं यूज करते? Pronouns की जरूरत हमें क्यों पड़ती है? इसका रीजन ये है कि अगर हम नाउन्स को ही बार बार सेंटेंस में यूज करते हैं तो हमारा जो आ, लिखा हुआ या हम, हम जो बोल रहे हैं या जो हम लिख रहे हैं वो बहुत रेपिटेटिव सा हो जाता है। बार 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 जब नाउन रिपीट होता है तो जो लैंग्वेज है वो सिंपल नहीं लगती है, जो लैंग्वेज है वो आसानी से समझ में नहीं आती, थोड़ी अजीब सी लगती है। कैसे अजीब लगती है मैं आपको बताती हूँ। देखिए, फॉर एग्जाम्पल मैं बात करती हूँ एक बच्चे के बारे में, अमित, ठीक है, और मैं यहाँ पे सिर्फ नाउन में उसके बारे में बात करती जाती हूँ। जैसे Amit is a boy, Amit likes to swim, Amit likes ice cream, Amit has many friends, Amit is going to market. अब ये बार बार अमित का जो रेपिटेशन होता है वो हमारी लैंग्वेज को सिंपल नहीं रखता है, हमारी लैंग्वेज जो है इतनी इंटरेस्टिंग नहीं लगती है, बार बार वो रेपिटेशन अच्छी नहीं लगती है लैंग्वेज में। इसलिए हम क्या करते हैं, हम pronouns यूज करते हैं। हम जो फर्स्ट सेंटेंस होता है जैसे अमित इज अ बॉय, यहाँ पे हम नाउन को एज इट इज छोड़ देते हैं। हम यहाँ पे नाउन को pronoun से रिप्लेस नहीं करेंगे, वरना हमें पता नहीं चलेगा कि बात किसके बारे में हो रही है। मगर उसके बाद जब एक बार हमने अमित इज अ बॉय बोल दिया, उसके बाद जो बाकी के सेंटेंस है उसमें हम अमित को रिप्लेस कर देंगे ही से। Amit is a boy, he likes to swim, he likes ice cream, he has many friends, he is going to market. इस तरीके से हम इसको रिप्लेस कर देंगे और हमारी जो लैंग्वेज है वो भाषा जो है वो आसानी से जो भी देखेगा या सुनेगा उसको समझ में आने लग जाएगी। अब हम चलते हैं आगे types of pronouns की तरफ। Types of pronoun में मैं सिर्फ Personal pronouns आज करा रही हूँ, क्योंकि बच्चों को सबसे पहले Personal pronouns इंट्रोड्यूस कराए जाते हैं, बाद में उन्हें दूसरे pronouns कराए जाते हैं।
Personal pronouns यानी जो नाउन को रिप्लेस करते हैं आई, मी, वी, यू आदि से। और Personal pronouns जो हैं वो दो तरीके के होते हैं, subject pronouns, object pronouns. Subject pronouns जो है वो सेंटेंस uh, में जो सब्जेक्ट है, नाउन जब सब्जेक्ट की तरह एक्ट कर रहा है, सब्जेक्ट यानी कि कार्य करने वाला, कर्ता, तो uh, जो सब्जेक्ट pronouns हैं वो नाउन जो सब्जेक्ट की तरह एक्ट कर रहा है उसको रिप्लेस करते हैं, और ऑब्जेक्ट pronouns जो नाउन ऑब्जेक्ट की तरह काम कर रहा है यानी कि कर्म की तरह, जिस पर कर्ता जो कर रहा है उसका असर हो रहा है, तो ऑब्जेक्ट pronouns नाउन जो ऑब्जेक्ट की तरह सेंटेंस में काम कर रहे हैं उनको रिप्लेस करता है। ठीक है, तो क्या क्या होते हैं सब्जेक्ट pronoun और object pronoun, let's just have a look. देखिए ये जो हैं सब्जेक्ट pronouns हैं ये सेवन, और ये जो है ये ऑब्जेक्ट pronouns हैं। सब्जेक्ट pronouns सब्जेक्ट को रिप्लेस करते हैं, ऑब्जेक्ट pronouns ऑब्जेक्ट को रिप्लेस करते हैं। दोनों केसेस में ये नाउन को ही रिप्लेस करते हैं, बट सब्जेक्ट pronoun और ऑब्जेक्ट pronoun इंटरचेंज नहीं हो सकते। मतलब जैसे अगर आप कहते हो आई सॉ अ बुक, तो आप ये नहीं कहोगे मी सॉ अ बुक, क्योंकि आई सॉ अ बुक यहाँ पे ये सब्जेक्ट को रिप्लेस कर रहा है। ठीक है, तो ये आप अलग अलग तरीके से यूज होते हैं। जैसे सब्जेक्ट pronoun ही जब ऑब्जेक्ट, जब नाउन को, नाउन ऑब्जेक्ट है और नाउन को सब्जेक्ट pronoun जब रिप्लेस करता है तो वो बन जाता है मी। ही जो है सब्जेक्ट, जब नाउन सब्जेक्ट होता है उसको रिप्लेस करता है, और ही ऑब्जेक्ट pronoun में बन जाता है हिम। शी बन जाती है हर, वी बन जाता है अस, दे बन जाते हैं देम, इट और यू जो है ये सेम रहते हैं। इट और यू सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट में जब नाउन होता है तो इट और यू सेम ही रहते हैं। ये चाहे सब्जेक्ट pronoun, सब्जेक्ट नाउन को रिप्लेस करें चाहे ऑब्जेक्ट नाउन को रिप्लेस करें, ये दोनों सेम रहेंगे। ठीक है, अब इसको हम थोड़ा सा एग्जाम्पल से भी समझ लेते हैं ताकि अच्छे से क्लियर हो जाए। देखिए एक जो सिंपल सेंटेंस होता है उसमें होता है सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट। सब्जेक्ट कार्य करने वाला, कर्ता, वर्ब क्रिया, ऑब्जेक्ट होता है कर्म, जिस पर कर्ता जो कर रहा है उसका असर होता है। ठीक है, तो जो सब्जेक्ट जो है, ये वाले जो नाउन होते हैं सब्जेक्ट pronouns, वो हमेशा, मतलब ज्यादातर, हमेशा तो नहीं लेकिन ज्यादातर वो शुरू में ही आते हैं, वाक्य के शुरू में आते हैं। अब देखिए जैसे mother bakes a chocolate cake, यहाँ पे जो हमारा सब्जेक्ट है वो है मदर। ठीक है, मदर हमारा सब्जेक्ट है, नाउन है जो कि सब्जेक्ट है, तो हम इसको सब्जेक्ट pronoun से, सब्जेक्ट pronoun क्या है हमारा शी। अगर आप जैसे वो मदर जो है she is a woman, woman है, लेडीज के लिए, वुमेन के लिए हम यूज करते हैं शी सब्जेक्ट pronoun. हम यहाँ पे ऑब्जेक्ट pronoun हर नहीं यूज करेंगे, नहीं तो हमारा सेंटेंस गलत हो जाएगा। She bakes a chocolate cake. ठीक है, ये बेक हो गया आपकी क्रिया, तो शी। फिर Radha is playing with Mohit, यहाँ पे हम राधा को रिप्लेस करेंगे शी से, क्योंकि शी जो है वो है एक सब्जेक्ट pronoun. और मोहित जो है यहाँ पे, अब देखिए राधा जो है वो है कर्ता सब्जेक्ट, और मोहित काम कर रहा है ऑब्जेक्ट की तरह। ये जो यहाँ पे नाउन ऑब्जेक्ट है, तो हम इसको ऑब्जेक्ट pronoun से, ऑब्जेक्ट pronoun में बॉय के लिए हम यूज करते हैं हिम, ठीक है। तो हम यहाँ पे हिम से इसको रिप्लेस करेंगे। यहाँ पे हम she is playing with he नहीं बोलेंगे, हम बोलेंगे she is playing with him. My brother likes to sing, यहाँ पे जो ब्रदर है नाउन, उसको हम ही से रिप्लेस करेंगे, ही लाइक्स टू सिंग, इस तरीके से, ठीक है। She is playing with him, इस तरीके से हम इनको रिप्लेस करेंगे। तो इस तरीके से I hope आपको थोड़ा क्लियर हो गया होगा कि किस तरीके से सब्जेक्ट pronoun सब्जेक्ट को और ऑब्जेक्ट pronoun ऑब्जेक्ट को रिप्लेस करते हैं। अब हम देखते हैं कि pronouns जो हैं, सब ये सारे जितने pronouns हैं Personal pronouns, उनको कैसे यूज किया जाता है। सबसे पहले आई, आई का यूज होता है जब मैं अपने बारे में बात कर रही हूँ, जैसे कि I like ice cream, I am driving a car. He use होता है मैन के लिए या बॉय के लिए, यानी मेल जेंडर के लिए। जैसे अगर मैं कह रही हूँ Ravi is hungry, he wants food, क्योंकि Ravi is a boy. Mister Kant is my teacher, अब वो मैन है तो he is my teacher. She use होता है फीमेल जेंडर के लिए, वुमन के लिए या गर्ल के लिए, जैसे शिवानी इज प्लेइंग को हम बोल सकते हैं she is playing. तो इस तरीके से आई, ही और she use होते हैं। फिर हम आ जाते हैं वी पर, वी के यूज पर। वी जो है उसको हम अब ऐसे यूज करते हैं जब हम किसी ग्रुप के बारे में बात कर रहे हैं जिसमें मैं खुद भी इंक्लूडेड हूँ, मैं खुद भी उस ग्रुप का हिस्सा हूँ। जैसे मैं कहती हूँ कि I, Radha and Meena are friends, तो मैं कहूंगी वी आर फ्रेंड्स, ठीक है। फिर दे, दे को हम यूज करते हैं when we talk about other people, animals और थिंग्स जो दो या दो से ज्यादा हों, ठीक है। जैसे the dogs are barking, अब ये एनिमल्स हैं तो हम यहाँ पे कहेंगे they bark at night. I have toy cars, they run very fast, ये टॉय कार्स को दे से रिप्लेस कर दिया। There are many children in the park, they are playing, तो ये जो मेनी चिल्ड्रन है उनको हमने दे से रिप्लेस कर दिया। मतलब दो या दो से ज्यादा पीपल हो या एनिमल्स हो या थिंग्स हो तो हम दे को यूज करते हैं। उसके बाद हम आ जाते हैं इट पर। It is used for single, एक एनिमल हो, जानवर हो, चाहे प्लेस हो या कोई थिंग हो, एक इट। जैसे I have a car, it is red in colour, यहाँ पे मैंने आई को आ, ये आई हैव अ कार, यहाँ पे मैंने कार को, कार जो है थिंग को इट से रिप्लेस कर दिया, it is red in colour. Lion is an animal, it is very strong, ठीक है, यहाँ पे मैंने एनिमल जो है उसको इट से रिप्लेस कर दिया। फिर जो यू होता है, यू हम यूज करते हैं जब हम किसी से बात कर रहे हैं और वो हमारे सामने खड़ा है या खड़ी है, क्योंकि जो यू है वो मेल जेंडर और फीमेल जेंडर दोनों के लिए यूज होता है। और यू यू को आप एक इंसान के लिए भी यूज कर सकते हो और बहुत सारे लोगों के लिए भी यूज कर सकते हैं। एक के लिए आप यूज कर सकते हो यू आर अ बॉय, और बहुत सारे हों जैसे हम कहते हैं हाउ आर यू ऑल, या हम कहते हैं good morning all of you, जैसे टीचर क्लास में कई बार कहती हैं good morning all of you, तो यहाँ पे आप बहुत सारे लोगों के लिए भी यू को यूज कर रहे हैं। ठीक है, तो ये हो गया यू का usage. Now will do some exercises to make sure कि बच्चों को कितना समझ में आया है। ठीक है, तो जैसे यहाँ पे है फिल इन द ब्लैंक्स, यहाँ पे मैंने नाउन्स लिख दिए हैं, यहाँ पे pronoun के लिए जगह छोड़ी हुई है। तो इस तरीके से आप वर्कशीट बना सकते हैं। अब ये देखिए इसमें noun है डॉग एंड कैट, तो डॉग एंड कैट यानी दो दो एनिमल हैं, हम यूज करेंगे दे। आई एंड मोहित, हम दो लोग हैं तो हम अपने बारे में, मैं एक ग्रुप का हिस्सा हूं जिसमें मोहित भी है, हम दो लोगों का ग्रुप है, we. Elephant animal it. Boy, boy के लिए हम यूज करेंगे ही। फादर, वो भी मेल जेंडर, ही। मुंबई एक जगह का नाम है, हम यूज करेंगे इट। सिस्टर गर्ल है, शी। बहुत सारी गर्ल्स हैं, ज्यादा हैं, दो या दो से ज्यादा, दे। इस तरीके से आप नाउन एक तरफ लिख सकते हैं, उनको बच्चों को pronoun फिल करने के लिए दे सकते हैं। दूसरी एक्सरसाइज जो है वो है change the underline words to pronoun, मतलब यहाँ पे नाउन दिए हुए हैं उनको pronoun में आपको रिप्लेस करना है। इसमें बस इस बात का ध्यान रखना है कि सब्जेक्ट की तरह जहाँ पे नाउन है वहाँ पे सब्जेक्ट pronoun से हम उसको रिप्लेस करेंगे, ऑब्जेक्ट की तरह जहाँ पे नाउन है वहाँ पे ऑब्जेक्ट pronoun यूज करेंगे। जैसे Amit played cricket with Ravi, यहाँ पे अमित सब्जेक्ट pronoun है तो हम इसको ही से करेंगे replace, he played cricket cricket with, और रवि को हम करेंगे ऑब्जेक्ट pronoun से, यानी कि ही बन जाता है ऑब्जेक्ट में हिम, इस तरीके से। ठीक है, Doctor Agarwal is very famous, he is very famous. The house needs a coat of paint, it, क्योंकि ये एक थिंग है, needs a coat of paint, thing के लिए इट यूज होगा। Neha and Neel live in the same building, दो या दो से ज्यादा लोगों के लिए they, they live in the same building. The dog is barking, it is barking, क्योंकि एनिमल है, इट इज बार्किंग। ठीक है, तो इस तरीके से आप एक्सरसाइज करा सकते हैं बच्चों को जिनसे कि उनका pronoun का कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाए। So friends, I hope you found this video helpful. Video आपको अच्छा लगा हो तो please like and subscribe to my channel, please support me. और हम मिलते हैं जल्द ही with a new video which would be about adjectives. Okay, and till then take care and thanks so much for watching.